नमस्कार, vision I A S के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यू पी एस सी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूं दिव्या तोमर। आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने भारत में ग्रीन हाइड्रोजन इकोसिस्टम के लिए अनुसंधान और विकास रोडमैप का मसौदा तैयार किया। सौर ज्वाला का वर्गीकरण किया गया। भारत ने पाकिस्तान के साथ विवाद में स्थायी मध्यस्थता न्यायालय के फैसले को खारिज किया। टमाटर की कीमत में बढ़ोतरी हुई और उन्हें कम करने से संबंधित पहलें शुरू की गईं। आइसलैंड में चौबीस घंटों में भूकंप के बाईस सौ झटके दर्ज किए गए हैं और वित्त मंत्रालय के आर्थिक कार्य विभाग ने दो हज़ार बाईस तेईस की वार्षिक आर्थिक समीक्षा प्रस्तुत की। और आइए अब खबरों पर विस्तार से चर्चा करते हैं। भारत में ग्रीन हाइड्रोजन इकोसिस्टम के लिए अनुसंधान एवं विकास रोडमैप का मसौदा तैयार किया गया है। नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने इस रोडमैप को तैयार किया है, जिसका उद्देश्य ग्रीन हाइड्रोजन उत्पादन प्रणाली, जिसमें कि भंडारण और परिवहन भी शामिल है, इससे संबंधित चुनौतियों और इसकी लागत प्रभावशीलता संबंधी मुद्दों का समाधान करना है। इस ड्राफ्ट रोडमैप में ग्रीन हाइड्रोजन में अनुसंधान और विकास के लिए तीन प्रमुख दृष्टिकोण प्रस्तावित हैं। पहला है ब्लू स्काई प्रोजेक्ट्स, ये बौद्धिक संपदा के लिए दीर्घकालिक रणनीति होगी। इसके अलावा इलेक्ट्रोलाइजर के लिए मिशन मोड दृष्टिकोण और स्टार्टअप्स को प्रोत्साहित करने के लिए ग्रैंड चैलेंज। ग्रीन हाइड्रोजन का उत्पादन, इसका उत्पादन biophotolysis, dark fermentation, electrolysis, photo electrochemical water splitting तकनीक द्वारा किया जा सकता है। हाइड्रोजन भंडारण, हाइड्रोजन को अलग अलग रूपों में भंडारित किया जाता है। ग्रीन हाइड्रोजन का बड़े पैमाने पर भूवैज्ञानिक संरचनाओं में भूमिगत भंडारण किया जाता है। इन संरचनाओं में नमक की गुफाएं, रिक्त हो चुके तेल और गैस के कुएं और जलभृत शामिल हैं। इसकी कम मात्रा को तरलीकृत, संपीड़ित या फिर ठोस अवस्था में भंडारित किया जा सकता है। वहीं हाइड्रोजन का परिवहन गैस के रूप में किया जाता है। संपीड़ित हाइड्रोजन की पाइपलाइंस या टैंकों के जरिए आपूर्ति की जा सकती है। वहीं तरल हाइड्रोजन को क्रायोजेनिक कंटेनर में ले जाया जा सकता है और ठोस रूप में परिवहन करने के लिए हाइड्रोजन के मेटल हाइड्राइड के रूप में अवशोषण द्वारा ठोस रूप में इसका परिवहन किया जाता है और बाद में डीजॉर्प्शन के जरिए इसको मुक्त किया जाता है। वहीं रासायनिक रूपांतरण करने के लिए हाइड्रोजन को मेथनॉल, अमोनिया या सिंथेटिक प्राकृतिक गैस में बदलकर इसका परिवहन किया जा सकता है। हाइड्रोजन भंडारण तकनीकों को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। एक है भौतिक यानी फिजिकल रूप में और दूसरी है मटेरियल बेस्ड यानी कि सामग्री आधारित। फिजिकल बेस को तीन रूपों में विभाजित किया जाता है। एक है क्रायो संपीड़ित गैस, दूसरी है संपीड़ित गैस और तीसरी है तरल हाइड्रोजन। वहीं सामग्री आधारित हाइड्रोजन को पांच पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। इसमें सबसे पहला है एड्सोर्बेंट और दूसरा है इंटरस्टिशियल हाइड्राइड, तीसरा है कॉम्प्लेक्स हाइड्राइड, चौथा है केमिकल हाइड्रोजन और पांचवा है लिक्विड ऑर्गेनिक हाइड्रोजन। उदाहरण के लिए मिथाइल साइक्लोपेंटेन।
और आइए अब बात करते हैं अंतरिक्ष विज्ञान की। सौर ज्वाला का वर्गीकरण किया गया है। हाल ही में एक्स क्लास की सौर ज्वाला परिघटना के कारण संयुक्त राज्य अमेरिका और प्रशांत महासागर के कुछ हिस्सों में रेडियो ब्लैकआउट की घटना दर्ज की गई है। दरअसल सौर ज्वालाओं को इनकी प्रबलता के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। सबसे कम प्रबल ज्वाला को ए श्रेणी में वर्गीकृत किया जाता है। इससे ज्यादा प्रबल सौर ज्वालाओं को बी, सी, एम और एक्स इसकी श्रेणी में वर्गीकृत किया जाता है। इसमें एक्स सौर ज्वाला सबसे ज्यादा प्रबल होती है। ये सभी अक्षर अपने पिछले अक्षर से दस गुना ऊर्जा उत्पादन का प्रतिनिधित्व करते हैं, यानी कि एक्स सौर ज्वाला में एम से दस गुना और सी से सौ गुना ऊर्जा प्रबलता होती है। प्रत्येक अक्षर के भीतर एक से नौ तक फाइनर स्केल होते हैं। सौर ज्वाला प्रबलता की श्रेणियों की अगर हम बात करें तो इसमें एक्स श्रेणी ये पूरी पृथ्वी पर रेडियो ब्लैकआउट और लंबे समय तक चलने वाले विकिरण तूफानों को सक्रिय कर सकती है। एम श्रेणी जो है वो अल्पकालिक रेडियो ब्लैकआउट का कारण बन सकती है, जो पृथ्वी के ध्रुवीय क्षेत्रों को प्रभावित कर सकता है। ये लघु विकिरण तूफानों को सक्रिय कर सकती है। सी श्रेणी में कम प्रबल सौर ज्वाला है, पृथ्वी पर इसके आंशिक प्रभाव देखे जाते हैं। बी श्रेणी इतनी प्रबल नहीं होती कि पृथ्वी पर कोई प्रभाव डाल सके और ए श्रेणी सबसे कम प्रबल होती है, इसका शायद ही पता चल पाता है और ये कोई नुकसान भी नहीं पहुंचाती है। सौर ज्वालाएं सूर्य पर होने वाला विशाल विस्फोट है। इनसे ऊर्जा, प्रकाश और उच्च गति वाले कण अंतरिक्ष में मुक्त होते हैं। इन ज्वालाओं को अक्सर सौर चुंबकीय तूफानों से जोड़कर देखा जाता है। इन तूफानों को कोरोनल मास इजेक्शन कहा जाता है। ये परिघटना तब होती है जब घुमावदार चुंबकीय क्षेत्रों में संग्रहित ऊर्जा अचानक मुक्त होने लगती है। भारत ने पाकिस्तान के साथ विवाद में स्थायी मध्यस्थता न्यायालय के फैसले को खारिज कर दिया है। स्थायी मध्यस्थता न्यायालय ने किशनगंगा और रतले जल विद्युत परियोजनाओं के मामले में भारत की आपत्तियों को खारिज करते हुए कहा है कि पीसीए यानी Permanent Court of Arbitration को इस मामले में सुनवाई करने का अधिकार है। किशनगंगा जल विद्युत परियोजना एक रन ऑफ the river जल विद्युत परियोजना है। इस परियोजना के तहत किशनगंगा नदी के जल प्रवाह को झेलम नदी बेसिन में एक विद्युत संयंत्र की ओर मोड़ दिया जाएगा। वहीं रतले जल विद्युत परियोजना चिनाब नदी पर बनी हुई है। ये भारत द्वारा निर्माणाधीन आठ सौ पचास मेगावाट की क्षमता वाला एक जल विद्युत संयंत्र है। भारत ने इस विवाद में पीसीए के हस्तक्षेप का विरोध किया है। भारत ने कहा है कि इस मामले में पीसीए का हस्तक्षेप सिंधु जल संधि के प्रावधानों का उल्लंघन है। भारत और पाकिस्तान ने उन्नीस सौ साठ में I W T पर हस्ताक्षर किए थे। विश्व बैंक ने इस पर मध्यस्थता की थी। I W T के तहत भारत को सिंधु नदी प्रणाली की तीन पूर्वी नदियों रावी, व्यास और सतलुज के जल के उपयोग पर पूर्ण नियंत्रण प्रदान किया गया है। वहीं पाकिस्तान को तीन पश्चिमी नदियों के जल के उपयोग का अधिकार दिया गया है। भविष्य में विवाद की स्थिति में I W T के तहत तीन चरणीय विवाद समाधान तंत्र की व्यवस्था की गई है। चरण एक में विवाद समाधान के लिए इसकी प्रतिवर्ष कम से कम एक बैठक जरूरी है। चरण दो के तहत तटस्थ विशेषज्ञ की नियुक्ति की जाती है। इनकी नियुक्ति जल बंटवारे पर अनसुलझे मतभेदों से निपटने के लिए की जा सकती है। और चरण तीन विवादों को निपटाने के लिए गठित सात सदस्यीय मध्यस्थता अधिकरण है।
Permanent court of arbitration यानी स्थायी मध्यस्थता न्यायालय का मुख्यालय नीदरलैंड के हेग में है। इसकी स्थापना अठारह सौ निन्यानवे में आयोजित प्रथम अंतर्राष्ट्रीय शांति सम्मेलन द्वारा की गई थी। ये एक अंतर सरकारी संगठन है। ये देशों को विविध प्रकार के विवाद समाधान सेवाएं प्रदान करता है। यदि विवाद के पक्षकार विवाद के समाधान के लिए मध्यस्थता का विकल्प चुनते हैं, तब मध्यस्थता अधिकरण का निर्णय उन पर बाध्यकारी होता है। भारत इसका सदस्य है। और आइए अब जानते हैं कृषि क्षेत्र में टमाटर की कीमतों में हुई बढ़ोतरी और उन्हें कम करने के लिए सरकार ने कई पहलें शुरू की हैं। दरअसल टमाटर की कीमतों में अचानक वृद्धि अलग अलग कारकों के संयोजन की वजह से हुई है, जिसमें मुख्य कारण है मानसून, उच्च तापमान, कम उत्पादन, भारी वर्षा और पड़ोसी राज्यों से कम आपूर्ति। क्यूकम्बर मोज़ेक वायरस और टोमेटो मोज़ेक वायरस का प्रकोप भी वर्तमान फसल के नुकसान के लिए जिम्मेदार है। क्यूकम्बर मोज़ेक वायरस वायरस की होस्ट फसलों में खीरा, खरबूजा या तरबूज, बैंगन, टमाटर आदि शामिल हैं। ये एफिड्स द्वारा फैलता है, जो रस चूसने वाले कीड़े होते हैं। क्यूकम्बर मोज़ेक वायरस पौधों के बौनेपन या फिर कम विकास और कम उत्पादन का कारण बनता है। वहीं टोमेटो मोज़ेक वायरस की होस्ट फसलों में टमाटर, तंबाकू, मिर्च और कुछ सजावटी पादप शामिल हैं। Tomato mosaic virus Virga viridae कुल से संबंधित है और टोबैको मोज़ेक वायरस से निकटता से जुड़ा हुआ है। सरकार ऑपरेशन ग्रीन्स के जरिए कीमतों पर काबू पाने की कोशिश कर रही है। ऑपरेशन ग्रीन्स का मंत्रालय है खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय। इसका उद्देश्य फलों और सब्जियों के उत्पादकों को मजबूरी में कम कीमतों पर बिक्री करने से बचाना है, साथ ही फसल कटाई के बाद होने वाले नुकसान को कम करना है। इसे टमाटर, प्याज और आलू से लेकर सभी फलों और सब्जियों तक बढ़ा दिया गया है। इसमें सहायता का पैटर्न ये हुआ कि मंत्रालय दो घटकों की लागत के पचास प्रतिशत की दर से सब्सिडी प्रदान करेगा, जिसमें शामिल होगा पात्र फसलों का परिवहन और उपयुक्त भंडारण सुविधाओं को किराए पर लेना। वित्त मंत्रालय के आर्थिक कार्य विभाग ने दो हज़ार बाईस तेईस की वार्षिक आर्थिक समीक्षा प्रस्तुत की। इस रिपोर्ट को तैयार करने में विविध उच्च आवृत्ति आर्थिक संकेतकों का उपयोग किया गया है। ये संकेतक हैं विनिर्माण पी एम आई, सेवा पी एम आई और जी एस टी संग्रह। क्रय प्रबंधक सूचकांक यानी purchasing managers index P M I एक आर्थिक संकेतक है। इसका मान अलग अलग कंपनियों के मासिक सर्वेक्षण के बाद जारी किया जाता है। इसकी गणना विनिर्माण और सेवा क्षेत्रकों के लिए अलग अलग की जाती है। इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि रोजगार के बढ़ते स्तर के क्षेत्र में अगर देखा जाए तो वार्षिक ग्रामीण शहरी संयुक्त बेरोजगारी दर में दो हज़ार सत्रह अठारह की तुलना में दो हज़ार इक्कीस बाईस में कमी आई है। वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन द्वारा जोड़े गए निवल सदस्यों की संख्या चार साल के उच्चतम स्तर पर पहुंच गई है। इसमें पिछले वर्ष की तुलना में दोहरे अंकों की बढ़ोतरी हुई है। दूसरा क्षेत्र है भारत में मुद्रास्फीति का बढ़ना और घटना। फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस की पहली छमाही में भारत ने उच्च आयातित मुद्रास्फीति का अनुभव किया है। आयातित मुद्रास्फीति यानी कि आयातित मदों की कीमतों में वृद्धि।
बेमौसम बारिश, एल नीनो जैसे कारक खाद्य मुद्रास्फीति पर लगातार दबाव बनाए हुए हैं। भारत ने कठोर मौद्रिक नीति अपनाकर मुद्रास्फीति का प्रबंधन करने का प्रयास किया है। रिपोर्ट में अगला क्षेत्र था भारत का लचीला बाह्य क्षेत्र। इसका अवलोकन करने पर इस रिपोर्ट ने ये मेंशन किया है कि रूस यूक्रेन युद्ध के आर्थिक प्रभाव से पहले दो हज़ार बाईस की अप्रैल जून तिमाही में भारत का पण्य निर्यात चरम पर था। सकल प्रत्यक्ष विदेशी निवेश वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस में चौरासी दशमलव आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर के रिकॉर्ड उच्च स्तर पर पहुंच गया था। ये वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस में सोलह प्रतिशत तक कम हो गया है। और अगला क्षेत्र है भू राजनीतिक अनिश्चितता के परिवेश में व्यापक आर्थिक स्थिरता के बारे में। इस रिपोर्ट के निष्कर्ष के मुताबिक केंद्र सरकार का राजकोषीय घाटा वित्त वर्ष दो हज़ार बाईस के छह दशमलव सात प्रतिशत से घटकर वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस में छह दशमलव चार प्रतिशत हो गया है। वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस में सकल कर राजस्व में बारह दशमलव सात प्रतिशत की साल दर साल बढ़ोतरी दर्ज की गई है। इसमें कुल सब्सिडी व्यय वित्त वर्ष दो हज़ार तेईस में बढ़कर राजस्व व्यय का पंद्रह दशमलव चार प्रतिशत हो गया है। और आइए बात करते हैं प्राकृतिक आपदा से संबंधित। आइसलैंड में चौबीस घंटों में भूकंप के बाईस सौ झटके दर्ज किए गए हैं। इस क्षेत्र के लिए इसका क्या अर्थ है, जानते हैं। आइसलैंड मध्य अटलांटिक कटक पर स्थित है। इस कारण यह यूरोप का सबसे बड़ा और सबसे सक्रिय ज्वालामुखी क्षेत्र है। मध्य अटलांटिक कटक क्षेत्र में प्लेटों की अपसारी गति की वजह से हल्के हल्के भूकंपों के लगातार झटके आते हैं। साथ ही इन प्लेटों की अपसारी गति यानी डाइवर्जिंग गति की वजह से हॉटस्पॉट्स का निर्माण होता है। इन हॉटस्पॉट्स के माध्यम से गर्म पिघली हुई चट्टान का एक ऊर्ध्वाधर प्रवाह मेंटल से प्रस्फुटित होकर बाहर निकलने का प्रयास करता है। माउंट फाग्राडल्सफियाक और एइयाफ्यालुकुट ज्वालामुखी आइसलैंड में दो प्रमुख भूकंपीय क्षेत्र हैं। और आइए अब चर्चा करते हैं भूकंप और हल्के हल्के भूकंपीय झटकों की श्रृंखला के बारे में। पृथ्वी की चट्टानों से होकर गुजरने वाली भूकंपीय तरंगों, जिसमें कि पी और एस तथा धरातलीय तरंगें जिन्हें रेले या लव तरंगें भी कहा जाता है, इनके कारण होने वाले कंपन को भूकंप कहते हैं। एस तरंगें केवल ठोस माध्यम से ही गमन कर सकती हैं। हल्के हल्के भूकंपीय झटकों की श्रृंखला के मामले में मुख्य भूकंप के पहले और मुख्य भूकंप के दौरान और मुख्य भूकंप के बाद इनसे संबंधी भूकंपीय पैटर्न नहीं होता है। हल्के हल्के भूकंपीय झटकों की श्रृंखला को घंटों, दिनों, यहाँ तक कि हफ्तों तक भी देखा जा सकता है। इनमें अधिकतर कम से मध्यम तीव्रता के झटके शामिल होते हैं। हालांकि इस दौरान बड़े भूकंप भी आ सकते हैं। ये अक्सर भूपर्पटी के भीतर अपेक्षाकृत कम गहराई पर उत्पन्न होते हैं। ये सामान्य तौर पर मौजूदा भ्रंश प्रणाली पर उत्पन्न होते हैं, जहां निरंतर दबाव और तनाव बना रहता है। भूकंप जीरो समय पर आता है। पहली पी तरंगे दो मिनट के बाद आती हैं, पहली एस तरंगे चार मिनट बाद आती हैं, जब एपिसेंटर पर भूकंप आता है तो उस समय बैकग्राउंड नॉइज आता है और पी तरंगें जब आती हैं तब पी तरंगें सतह पर सबसे पहले पहुंचती हैं और एस तरंगें बाद में आती हैं। धरातलीय तरंगें सबसे बाद में आती हैं। पी और एस तरंगों के समय में अंतराल होता है। धरातलीय तरंगें सबसे लंबी दूरी तय करती हैं, इसलिए सबसे बाद में पहुंचती हैं। धरातलीय तरंगें धरातल के चारों ओर फैलती हैं। एस और पी तरंगों के बीच अंतराल दो मिनट से थोड़ा सा कम है, जो कि भूकंप विज्ञानी को बताता है कि भूकंप का उद्गम कितनी दूर था। और आइए बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों की। राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सेवा वितरण आकलन पोर्टल नेस्डा। प्रशासनिक सुधार और लोक शिकायत विभाग ने नेस्डा पोर्टल का तीसरा संस्करण लॉन्च किया। D A R P G portal का उद्देश्य नागरिकों को प्रदान की जाने वाली ऑनलाइन सेवाओं की प्रभावशीलता में सुधार के लिए सेवा वितरण का आकलन करना है। वर्ष दो हज़ार तेईस के संस्करण में शहरों के स्तर पर ई गवर्नेंस का मूल्यांकन करने के लिए सिटी पोर्टल का आकलन करने का भी प्रस्ताव किया गया है। विश्व निवेश रिपोर्ट दो हज़ार तेईस, इसे संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन अंकटाड प्रकाशित करती है। इस रिपोर्ट के मुताबिक वर्ष दो हज़ार बाईस में वैश्विक स्तर पर प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में बारह प्रतिशत की गिरावट आई थी। भारत दस प्रतिशत और आसियान पाँच प्रतिशत की वृद्धि के साथ एफ डी आई के सबसे बड़े प्राप्तकर्ता थे। अगला टॉपिक है कार्ड नेटवर्क्स। भारतीय रिजर्व बैंक ने डेबिट, क्रेडिट और प्रीपेड कार्ड जारी करने के लिए कार्ड नेटवर्क के प्रबंध संबंधी ड्राफ्ट सर्कुलर पर टिप्पणियां आमंत्रित की हैं। इस सर्कुलर में ये प्रस्ताव किया गया है कि कार्ड जारीकर्ता अपने पात्र ग्राहकों को कई कार्ड नेटवर्क में से किसी एक को चुनने का विकल्प प्रदान कर सकता है। वर्तमान में कई बैंकों ने अपनी सेवाएं प्रदान करने के लिए अनौपचारिक रूप से कार्ड नेटवर्क के साथ गठजोड़ किया है, चाहे ग्राहक उनमें से किसी को चुने या नहीं। सामान्य तौर पर भारत में क्रेडिट कार्ड के उपयोग में वृद्धि देश की बढ़ती क्रय शक्ति का एक सकारात्मक संकेतक है। अगला टॉपिक है खाद्य तेल। कृषि मंत्रालय ने बहुस्रोत खाद्य तेल ग्रेडिंग और मार्किंग नियम दो हज़ार तेईस अधिसूचित किए हैं। नए नियमों के तहत ब्लेंडिंग द्वारा प्रसंस्कृत किए जाने वाले बहुस्रोत खाद्य तेलों में मिलाए गए खाद्य तेलों के मिश्रण का प्रतिशत अंकित करना अनिवार्य किया गया है। खाद्य तेल कंपनियों को ब्रांड नेम के बाद लेबल पर प्रमुखता से ये उल्लेख करना होगा कि ये खाद्य तेल एक बहुस्रोत खाद्य तेल है। साथ ही उन्हें पैकेट पर खाद्य तेल के नाम और मिश्रण की मात्रा का भी उल्लेख करना होगा। इसके अलावा उनके स्वरूप का भी उल्लेख करना होगा, यानी कि ये कच्चा है या परिष्कृत है, ये भी बताना होगा। साल्वेक्स। भारतीय नौसेना अमेरिकी नौसेना के बीच साल्वेज और एक्सप्लोसिव ऑर्डिनेंस डिस्पोजल यानी ई ओ डी अभ्यास साल्वेक्स का सातवां संस्करण कोच्चि में आयोजित किया गया।
टेलर ग्लेशियर। वैज्ञानिकों ने पता लगाया है कि अंटार्कटिका में टेलर ग्लेशियर के अग्रभाग की हिम गहरे लाल रंग की क्यों है। इसे ब्लड फॉल्स के नाम से भी जाना जाता है। इसे पहली बार उन्नीस सौ ग्यारह में एक ब्रिटिश अभियान ने खोजा था। इसमें गहरे लाल रंग का कारण सूक्ष्म आकार के आयरन से समृद्ध नैनोस्फीयर की उपस्थिति है। इसकी स्थिति मैकमर्डो ड्राई वैली अंटार्कटिका में है। मंगल ग्रह पर बर्फ के नीचे की भूमि के बारे में जानने के लिए भी समान विधि का उपयोग किया जा सकता है। अगला टॉपिक है पेस्टे डेस पेटेट्स रूमिनेंट्स। हाल ही में पी पी आर के कारण हिमाचल प्रदेश के लाहौल और स्पीति जिले के ऊंचाई पर स्थित चरागाहों में साठ भेड़ों और बकरियों की मृत्यु हो गई है। पी पी आर एक अत्यधिक संक्रामक विषाणु जनित रोग है। ये मॉर्बिली वायरस के कारण होता है, जो रिंडर पेस्ट वायरस से निकटता से संबंधित है। ये बकरियों, भेड़ों और जुगाली करने वाले छोटे पालतू पशुओं की प्रजाति वाले कुछ जंगली जीवों के साथ साथ ऊंटों को भी प्रभावित करता है। ये रोग गंभीर रुग्णता और उच्च मृत्यु दर का कारण बनता है। पी पी आर वायरस मनुष्यों को संक्रमित नहीं करता है। पहला पारदेशीय भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आई I T. देश के बाहर पहला आई I T परिसर तंजानिया में स्थापित किया जाएगा। इसकी स्थापना भारत और तंजानिया के शिक्षा प्राधिकरणों के बीच हुए एक समझौते पर हस्ताक्षर के बाद की जाएगी। ये परिसर जिंजिबार में आई I T Madras eight Zanzibar के नाम से भी स्थापित किया जाएगा। ये कदम राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस के अनुरूप है। ये नीति उच्च प्रदर्शन करने वाले भारतीय विश्वविद्यालयों को विदेशों में अपने परिसर स्थापित करने के लिए प्रोत्साहित करती है। अन्नपूर्ति। राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों के खाद्य मंत्रियों के राष्ट्रीय सम्मेलन में स्वचालित मल्टी कमोडिटी अनाज वितरण मशीन अन्नपूर्ति का प्रदर्शन आयोजित किया गया था। इसे अनाज ए टी एम भी कहा जाता है। इस ग्रेन डिस्पेंसर को विश्व खाद्य कार्यक्रम भारत ने विकसित किया है। ये जरूरतमंदों की मासिक सब्सिडी आधारित अनाज तक चौबीस घंटे पहुंच सुनिश्चित करता है। इस अनाज को पहले सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से वितरित किया जाता था। इससे प्रतीक्षा समय में सत्तर प्रतिशत तक की कमी आएगी। ये मशीन शून्य दशमलव शून्य एक प्रतिशत की त्रुटि दर के साथ पाँच मिनट में पचास किलोग्राम तक एक या दो किस्म के अनाज वितरित कर सकती है। और आइए अब चर्चा करते हैं सुर्खियों में रहे स्थल के बारे में। मोजाम्बिक, यहाँ की राजधानी है मपूटो। मोजाम्बिक में काबो डेलगाडो गैस फील्ड स्थित है। इसमें भारतीय ऊर्जा कंपनियों ओ एन जी सी विदेश लिमिटेड, बी पी सी एल और ऑयल इंडिया लिमिटेड की तीस प्रतिशत हिस्सेदारी है। इसमें उत्पादन फिर से शुरू होने की उम्मीद है। मोजाम्बिक अफ्रीका के दक्षिण पूर्वी तट पर स्थित है। इसकी सीमाएं तंजानिया, मलावी, जाम्बिया, जिम्बाब्वे, दक्षिण अफ्रीका, स्वाजीलैंड और इस्वातिनी के साथ लगती हैं। इसकी तटरेखा हिंद महासागर से लगती है। मोजाम्बिक चैनल इसे मेडागास्कर, कोमोरोस और मेयर द्वीपों से अलग करता है। मोजाम्बिक की सबसे बड़ी नदी है जाम्बेजी, लिम्पोपो। आपको बता दें कि लिम्पोपो नदी मकर रेखा को दो बार काटती है। मोजाम्बिक की सबसे बड़ी झील है मलावी झील, जिसे न्यासा के नाम से भी जाना जाता है, और पूर्वी अफ्रीकी भ्रंश प्रणाली में सबसे दक्षिण में स्थित झील है मलावी झील।
इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक अपने लक्ष्य के लिए तत्पर रहिए और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। और अब हमें यानी vision I A S की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।